प्ले स्टोर से YONO SBI ऐप को डाउनलोड करने के बाद आप उसको ओपन करेंगे। You only need one, यानी कि ये जो ऐप है आप इसमें सभी सुविधाओं का लाभ उठा सकते हैं। इसमें सभी प्रकार की सुविधाएं बैंकिंग के तौर पे आपको यहाँ मिल जाती हैं, बैंक में जाने की ज़रूरत नहीं है। काफ़ी सारी सुविधाएं आपको यहीं से मिल जाएगी। इसमें कुछ जो है ये लोकेशन मांग रहा है, इसको लोकेशन को ऑन कर देंगे, अलो कर सकते हैं। और उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे की तरफ जो है तीन ऑप्शन दिए गए हैं, new to SBI, existing customer, I have activation code. तो सबसे पहले तो अगर आपके पास में SBI का अकाउंट नहीं है तो वो ओपन करवाना होगा और उसके बाद में आपको इस YONO SBI में रजिस्ट्रेशन करना है। तो अगर आपके पास में अकाउंट नहीं है तो ये new to SBI यानी कि अकाउंट ओपन के लिए ही है। और अगर आपके पास आपने अकाउंट ओपन करवा रखा है तो आप यहाँ एग्जिस्टिंग कस्टमर पे क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ नीचे की तरफ तीन ऑप्शन दिए गए हैं कि आप YONO SBI में किस तरीके से रजिस्टर कर सकते हैं। तो यहाँ login using internet banking ID, यानी कि आपके Internet bainking की जो यूज़र आईडी और पासवर्ड है उसके द्वारा आप इसमें रजिस्टर कर सकते हैं। इसके अलावा दूसरा जो ऑप्शन है वो register with my ATM card, अगर आपके पास में एटीएम कार्ड है खाते से संबंधित तो उसके द्वारा भी आप रजिस्टर कर सकते हैं। और तीसरा जो तरीका है रजिस्टर विथ अकाउंट डिटेल्स, तो अगर ये दोनों ही ऑप्शन आपके पास में नहीं है तो आप इस ऑप्शन में भी जा सकते हैं। तो सबसे पहले हम इस ऑप्शन पर क्लिक करते हैं, रजिस्टर विथ अकाउंट डिटेल्स। माना कि हमारे पास में ये दोनों ही ऑप्शन नहीं है, तो जैसे हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो हमारे को ये इसमें तीन स्टेप जो है वो प्रोसेस करनी होगी। इसमें यूज़र आईडी और पासवर्ड जो है हमें सेट करना है और उसके बाद एक रेफरेंस कोड आपको मिलेगा। फिर उसके बाद में आपको ब्रांच जाना है और उस अपने जो है एक्टिवेट करवाना है ये यूज़र आईडी और पासवर्ड को। और उसके बाद में आपको एक कोड दिया जाएगा, उस कोड को आपको भरना है और इस तरीके से आप इसको एक्टिवेट करवा सकते हैं। जैसे कि हम यहाँ पे देख लेते हैं इसमें क्या प्रोसेस है। तो ये प्रोसेस करने के बाद आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो आप उसमें रजिस्टर करने की जो प्रक्रिया है वो आपको इस तरीके से मिल जाएगी। तो अब दूसरा तरीका हम देखते हैं।
इसमें ये वाला जो तरीका है register with my ATM card, तो इस पर क्लिक करेंगे हम। इस पर क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पे अपने अकाउंट का सीआईएफ नंबर एंटर करना है और यहाँ पे आपका अकाउंट नंबर एंटर करना है। सीआईएफ नंबर आपको अपनी जो पासबुक है उस पासबुक में आपको मिल जाएंगे सीआईएफ नंबर। तो यहाँ आप सीआईएफ नंबर भर दें। अब आप यहाँ पे अकाउंट नंबर भरेंगे और यहाँ सबमिट पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपके जो मोबाइल है, मोबाइल नंबर है, उस पर आपके जो बैंक से जो रजिस्टर्ड मोबाइल है उस पर एक ओटीपी जाएगा। उस आपको उसको यहाँ इस जगह पे ओटीपी को इस जगह पर भरना है और उसके बाद में आपको यहाँ नेक्स्ट पर क्लिक करना है। तो इस तरीके से एक ये जो रजिस्टर करने का तरीका है। अगर आपके पास में एटीएम भी नहीं है, user bank internet banking user ID और पासवर्ड भी नहीं है, तो आप इस तरीके से कर सकते हैं। तो अब अपन दूसरा तरीका देखते हैं जिसके अंदर login using internet banking ID और पासवर्ड। तो इसमें हम देखते हैं registration for existing SBI customer, do you have SBI internet banking ID. तो आपके पास में Internet bainking की यूज़र आईडी और पासवर्ड होने चाहिए, तो वो अगर आपके पास है तो आप येस पर क्लिक करें और आगे बढ़ें। अब यहाँ पे आप यूज़र नेम यानी कि यूज़र आईडी और अपने Internet bainking का जो है पासवर्ड यहाँ पे, और उसके बाद में ये रेफरल कोड, ये ऑप्शनल है, इसको आप भरे ना भरें। रेफरल कोड मतलब किसी ने अगर आपको ये YONO SBI जो है अगर रेफ़र किया हो तो वो आप भर सकते हैं और उसके बाद में आप यहाँ पे सबमिट पर क्लिक करेंगे और आगे बढ़ेंगे।
सबमिट पर क्लिक करने के बाद में आपको इनकी टर्म्स एंड कंडीशन जो है उसको एक्सेप्ट करना है। तो यहाँ पे आप नीचे तरफ जो नेक्स्ट दिया गया है इस पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ set M set new M PIN, ये छः अंकों का एक नंबर है जो कि आप अपने हिसाब किताब से इसको रख सकते हैं, कोई भी जो आपको याद रहे या ऐसा कोई भी पिन। तो उसके बाद में आप उसको कंफर्म भी करेंगे दोबारा एंटर करके। अब आपके जो मोबाइल नंबर है, जो बैंक से रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर, उस पर एक ओटीपी आएगा। उस ओटीपी को आपको यहाँ एंटर ओटीपी के स्थान पर भरना है और उसके बाद नीचे दिए गए जो ऑप्शन है नेक्स्ट, इस पर क्लिक करेंगे। ये हम ओटीपी भर देते हैं, मोबाइल में ओटीपी आ चुका है। और उसके बाद नीचे दिया गया जो नेक्स्ट है इस पर क्लिक करें।
जैसे आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे कॉन्ग्रेचुलेशन आ गया, यानी कि आप रजिस्टर्ड हो चुके हैं। अब आप लॉगिन पर जा सकते हैं। अब आप जो लॉगिन करेंगे वो आपके जो ये छः अंकों के एम पिन हैं, इसके द्वारा आप YONO में लॉगिन कर सकते हैं। तो यहाँ मांग रहा है एम पिन, तो आप यहाँ जो अभी अभी आपने छः अंकों के जो एम पिन बनाए थे वो एम पिन आप यहाँ पे भरेंगे और YONO में लॉगिन करेंगे। आप तीनों ही तरीके से जब रजिस्टर करेंगे तो आपको ये एम पिन क्रिएट करने हैं छः अंकों के, और ये तीनों ही तरीके से जो रजिस्टर करने के बाद में ये जो एम पिन आपको दिए गए हैं, बार बार आप जब भी लॉगिन करेंगे ये एम पिन के द्वारा ही आप लॉगिन कर सकते हैं। ये YONO का जो है होम पेज खुल गया है।